Welcome to next exam. आज है 12 अप्रैल 2023 और 12 अप्रैल 2023 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊँगा। तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए, लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूँगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएँगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 11 अप्रैल को राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। महिलाओं की मातृत्व सुरक्षा को बढ़ावा देने के लिए इसे हर साल मनाया जाता है। एक्चुअल में प्रेगनेंसी के टाइम पे महिलाओं में थोड़ा सा रिस्क रहता है, तो प्री डिलीवरी, ड्यूरिंग डिलीवरी और पोस्ट डिलीवरी इनकी सुरक्षा को बढ़ावा देने के लिए 11 अप्रैल को ये राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस मनाया जाता है। अच्छा, 1 अप्रैल को आरबीआई का स्थापना दिवस मनाया गया और मैं हमेशा बताता हूं 1 अप्रैल को उड़ीसा दिवस या उत्कल दिवस मनाया जाता है। 2 अप्रैल को विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस मनाया गया। 4 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय खान जागरूकता दिवस मनाया गया। 5 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय समुद्री दिवस या अंतर्राष्ट्रीय विवेक दिवस मनाया गया। 6 अप्रैल को विकास और शांति के लिए अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया गया। 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया गया। 10 अप्रैल को विश्व होम्योपैथी दिवस मनाया गया। और इस बार के विश्व होम्योपैथी दिवस की थीम क्या थी? वन हेल्थ वन फैमिली। तो अप्रैल में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एलआईसी ने किसे चीफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर के रूप में नियुक्त किया है? तो अभी एलआईसी ने रत्नाकर पटनायक को अपने चीफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर के रूप में अपॉइंट किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब एलआईसी ने किया तो एलआईसी की स्थापना कब हुई? 1956 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे चेयरपर्सन कौन है? सिद्धार्थ मोहंती। अच्छा, अभी सुजुकी मोटरसाइकिल इंडिया ने केनिची उमेदा को नया एमडी अपॉइंट किया है। टाटा पावर ने प्रबीर सिन्हा को एमडी एंड सीईओ के रूप में अपॉइंट किया। हीरो मोटोकॉर्प का सीईओ निरंजन गुप्ता को नियुक्त किया गया और एक्सिस सिक्योरिटीज का नया MD and CEO Pranav Haridasan को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी फ्रीडम हाउस इंडेक्स 2023 में दुनिया में सबसे कम आजाद देश का दर्जा किसे मिला है? तो अभी फ्रीडम हाउस इंडेक्स 2023 जारी किया गया, इसमें दुनिया में सबसे कम आजाद देश का दर्जा तिब्बत को मिला है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। आपको पता है तिब्बत पे चाइना ने कब्जा कर लिया है और चाइना कर क्या रहा है, जो तिब्बत का कल्चर था उसको धीमे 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 डैमेज करता जा रहा है और जो चाइनीज कल्चर है वो उस पर हावी होता जा रहा है। एक तरह से जो तिब्बत का अस्तित्व था वो धीमे धीमे खत्म होता जा रहा है। तो चाइना वहां पे अपना कल्चर हावी कर रहा है और जो तिब्बत का कल्चर था उसे खत्म कर रहा है। तो अभी ये जो फ्रीडम हाउस इंडेक्स जारी किया गया है इसमें दुनिया का सबसे कम आजाद देश तिब्बत को घोषित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने डेयरी किसानों का समर्थन करने के लिए संजीवनी परियोजना शुरू की है? तो अभी हिमाचल प्रदेश सरकार ने डेयरी किसानों का समर्थन करने के लिए संजीवनी परियोजना शुरू की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। संजीवनी परियोजना में हिमाचल प्रदेश सरकार किसानों को पशुपालन में मदद करेगी। अब हिमाचल प्रदेश, तो ये है मैप में हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? शिमला। हिमाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? सुखविंदर सिंह सुक्खू। और हिमाचल प्रदेश के नए गवर्नर कौन बने हैं? शिव प्रताप शुक्ला। अच्छा, अभी हिमाचल प्रदेश की कांगड़ा चाय को यूरोपियन जीआई टैग मिला है। कांगड़ा चाय, इसे इंडियन जीआई टैग पहले ही मिल चुका था, अब इसे यूरोपियन जीआई टैग मिला है। ऑर्गेनाइज्ड लिकोरिस यानी कि मुलेठी की खेती करने वाला भारत का पहला राज्य हिमाचल प्रदेश बना है। न्यायमूर्ति सबीना को हिमाचल प्रदेश के हाई कोर्ट का कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया। हिमाचल प्रदेश ने 25 जनवरी को अपना तिरपनवां स्थापना दिवस मनाया है। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री ने सुखाश्रय सहायता कोष लॉन्च किया और सुखाश्रय सहायता कोष, इसी से रिलेटेड कल मैंने आपको क्वेश्चन बताया था, हिमाचल प्रदेश सुखाश्रय विधेयक पारित हो गया है। इसमें निराश्रित और अनाथ बच्चों को रहने के लिए, उनके एजुकेशन के लिए, इवन उनकी पॉकेट मनी के लिए भी गवर्नमेंट व्यवस्था करेगी। अच्छा, हिमाचल प्रदेश में दुनिया का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र टसी गंग बना। हिमाचल प्रदेश में ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क है, पिन वैली नेशनल पार्क है और थिर गंगा नेशनल पार्क है। इतना आप हिमाचल प्रदेश के बारे में याद रखिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में कहा दो दिवसीय राष्ट्रीय जलवायु सम्मेलन 2023 का उद्घाटन किया गया? तो अभी लखनऊ में दो दिवसीय राष्ट्रीय जलवायु सम्मेलन का उद्घाटन किया गया। उस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब उत्तर प्रदेश, तो ये है मैप में उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? लखनऊ, और लखनऊ है गोमती नदी किनारे स्थित। उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ। उत्तर प्रदेश की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु है बारहसिंगा, राजकीय पक्षी है सारस या क्रौच, राजकीय पुष्प है पलास और राजकीय वृक्ष है अशोक का वृक्ष। अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने शिक्षा सेवा चयन आयोग स्थापित करने की घोषणा की है। एससीओ की पहली पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी वाराणसी को घोषित किया गया है। उत्तर प्रदेश सरकार ने इलेक्ट्रिक वाहनों की खरीद पर रोड टैक्स और पंजीकरण शुल्क को माफ कर दिया है। अच्छा, उत्तर प्रदेश के बनारसी पान को भी जीआई टैग मिला, बनारसी लंगड़ा आम को भी जीआई टैग मिला है, अलीगढ़ के तालों को जीआई टैग मिला है, हाथरस की हींग को जीआई टैग मिला है, मुरादाबाद की जो जैगरी है यानी कि जो गुड़ है उसको भी जीआई टैग मिला है। उत्तर प्रदेश से भी बहुत सारी चीजों को जीआई टैग मिला है, ये आप याद कर लीजिए। अच्छा, उत्तर प्रदेश में दुधवा नेशनल पार्क है, कतरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और पीलीभीत टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा तुलसी घाट बहाली परियोजना का शुभारंभ किया? तो अभी हमारे विदेश मंत्री तीन दिवसीय युगांडा के दौरे पर हैं और यहीं पे कंपाला में इन्होंने तुलसी घाट बहाली परियोजना का शुभारंभ किया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। और तुलसी घाट कहाँ पे है? बनारस में गंगा किनारे पे है तुलसी घाट। इसका नाम तुलसी घाट गोस्वामी तुलसीदास जी के नाम पर पड़ा। अब युगांडा में इसका शुभारंभ किया गया, तो ये है मैप में युगांडा। युगांडा की कैपिटल है कंपाला। युगांडा की करेंसी क्या है? युगांडा शिलिंग। और युगांडा के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? योवेरी मुसेवेनी। कौन है? योवेरी मुसेवेनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में टचलेस बायोमेट्रिक सिस्टम विकसित करने के लिए किस आईआईटी ने यूआईडीएआई के साथ साझेदारी की? तो टचलेस बायोमेट्रिक सिस्टम डेवलप करने के लिए आईआईटी बॉम्बे ने यूआईडीएआई यानी कि unique identification authority of India के साथ साझेदारी की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब आईआईटी की बात है तो अभी आईआईटी मद्रास ने दूध में मिलावट का पता लगाने के लिए एक उपकरण विकसित किया है। आईआईटी रुड़की के वैज्ञानिकों ने नए जीवाणुरोधी अणु IIT R double zero six nine three की खोज की और रिलायंस लाइफ साइंसेज को आईआईटी कानपुर से जीन थेरेपी टेक्नोलॉजी का लाइसेंस मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय ने कहा राष्ट्रीय शिक्षुता मेला आयोजित किया है? तो अभी कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय ने राजस्थान के उधमपुर में राष्ट्रीय शिक्षुता मेला आयोजित किया। तो उस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है।
अब राजस्थान, तो ये है मैप में राजस्थान। राजस्थान की कैपिटल क्या है? जयपुर। राजस्थान के चीफ मिनिस्टर कौन है? अशोक गहलोत। और राजस्थान के गवर्नर कौन है? कलराज मिश्र। अभी दुनिया का तीसरा और भारत का दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम राजस्थान में बनेगा। 30 मार्च को राजस्थान का स्थापना दिवस मनाया गया। भारत की पहली व्यवहार प्रयोगशाला जयपुर में स्थापित की जाएगी। एमएसएमई औद्योगिक प्रदर्शनी और मेले का उद्घाटन कोटा में हुआ। अठारहवीं विश्व सुरक्षा कांग्रेस जयपुर में आयोजित की गई और कोटा में विज्ञान केंद्र और तारामंडल का निर्माण किया जाएगा। अच्छा, राजस्थान में सरिस्का नेशनल पार्क है, रणथंभौर नेशनल पार्क है, केवलादेव घना पक्षी विहार है और मुकुंदरा हिल टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वश्रेष्ठ सार्वजनिक परिवहन वाले शहरों की लिस्ट में कौन शीर्ष पर रहा? तो दुनिया में जो बेस्ट पब्लिक ट्रांसपोर्ट वाले सिटीज हैं उनका इंडेक्स जारी किया गया है। इसमें जर्मनी का बर्लिन शहर फर्स्ट नंबर पर रहा है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। प्राग सिटी सेकंड पे है, जापान का टोक्यो थर्ड पे है। अच्छा, इंडिया का सिर्फ एक सिटी शामिल किया गया है, वो 19वें नंबर पे है। कौन सा सिटी है? मुंबई। मुंबई इस लिस्ट में 19वें नंबर पे है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीन ने किस देश के पास लाइव एम्यूनिशन फायर सैन्य अभ्यास किया है? तो अभी चाइना ने ताइवान के पास लाइव एम्यूनिशन फायर सैन्य अभ्यास किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब ताइवान, तो ये है मैप में ताइवान। ताइवान की कैपिटल क्या है? ताइपे। ताइवान की करेंसी क्या है? New Taiwan dollar. और ताइवान के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? त्साई इंग-वेन। कौन है? Tsai Ing-wen. Next question है, हाल ही में किसने कोर्टिंग इंडिया नामक नई पुस्तक लिखी है? तो अभी नंदिनी दास ने कोर्टिंग इंडिया नामक एक नई बुक लिखी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अच्छा, अभी पीयूष बाबेल ने नई पुस्तक गांधी सियासत और सांप्रदायिकता लिखी। वाणी त्रिपाठी ने अपनी नई पुस्तक why can't elephant be red लिखी। Basu Chatterjee and middle of the road cinema नामक पुस्तक का विमोचन हुआ है। इसे अनिरुद्ध भट्टाचार्य ने लिखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने मराठा उद्योग रत्न 2023 पुरस्कार जीता है? तो ये जीता है नीलेश सांबरे ने। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये है नीलेश सांबरे, इनका पूरा नाम है नीलेश भगवान सांबरे। ये जिजाऊ एजुकेशन एवं सोशल फाउंडेशन के संस्थापक हैं और इन्होंने ही अभी मराठा उद्योग रत्न 2023 पुरस्कार जीता है।
अच्छा, अभी सी आर राव ने सांख्यिकी 2023 में अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार जीता। फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार से किरण नादर को सम्मानित किया गया। टेक्सास यूनिवर्सिटी ने नवीन जिंदल को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड प्रदान किया है। संगीत कलानिधि पुरस्कार से बॉम्बे जयश्री को सम्मानित किया जाएगा। सरस्वती सम्मान 2022 के लिए शिव शंकरी को चुना गया और प्रिट्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार 2023 के विजेता के रूप में सर डेविड चिपरफील्ड को चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय ने विश्व शतरंज आर्मगेडन एशिया और ओशिनिया इवेंट का टाइटल जीता है? तो ये जीता है डी गुकेश ने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं भारतीय शतरंज खिलाड़ी डी गुकेश। इन्होंने ही अभी विश्व शतरंज आर्मगेडन एशिया और ओशिनिया इवेंट का टाइटल जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा राज्य इलेक्ट्रॉनिक नॉलेज नेटवर्क से जुड़ा है? तो अभी बिहार इलेक्ट्रॉनिक नॉलेज नेटवर्क से जुड़ा। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब बिहार जुड़ा तो ये है मैप में बिहार। बिहार की कैपिटल है पटना। बिहार के चीफ मिनिस्टर हैं नीतीश कुमार और बिहार के गवर्नर कौन है? राजेंद्र अरलेकर। अच्छा, अभी बिहार के मिर्ची चावल को जीआई टैग मिला, इसे मरचा चावल भी कहते हैं। बिहार की मधुबनी पेंटिंग को जीआई टैग मिल चुका है। बिहार के मगही पान को भी जीआई टैग मिल चुका है। बिहार से ऐसी बहुत सारी चीजें हैं इनको जीआई टैग मिला है, इनको आप रिवाइज कर लिया करो। अच्छा, अभी बिहार में सबसे कम साक्षरता दर है। राजविंदर सिंह भट्टी को बिहार के डीजीपी के रूप में अपॉइंट किया गया है। गृह मंत्री अमित शाह ने बिहार के सारण में लोकनायक जयप्रकाश नारायण की प्रतिमा का अनावरण किया और बिहार में वाल्मीकि नेशनल पार्क भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आईपीएल में सबसे तेज 50 विकेट लेने वाले भारतीय कौन बने हैं? तो अभी हर्षल पटेल आईपीएल में सबसे तेज 100 विकेट लेने वाले भारतीय बने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं हर्षल पटेल, ये रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के लिए खेलते हैं। अभी इन्होंने मात्र उनासी पारी में 100 विकेट लेके ये नया रिकॉर्ड अपने नाम किया है। अच्छा, आईपीएल में सबसे तेज 6000 रन बनाने वाले खिलाड़ी डेविड वार्नर बने, ये मैंने आपको कल बताया था। आईपीएल में 700 चौके लगाने वाले खिलाड़ी शिखर धवन बने। आईपीएल में 150 विकेट लेने वाले भारतीय खिलाड़ी भुवनेश्वर कुमार बने और आईपीएल में रिटायर आउट होने वाले पहले खिलाड़ी रविचंद्रन अश्विन बने। आईपीएल से रिलेटेड इतना आप याद रखिए। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि किस राज्य में फूड कॉन्क्लेव 2023 आयोजित किया जाएगा, तो अभी तेलंगाना में फूड कॉन्क्लेव 2023 आयोजित किया जाएगा। यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया।
मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा, मैं आपको एक बार फिर बोलूँगा। क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा अंतर्राष्ट्रीय बिग कैट्स अलायंस शुरू किया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any agitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ही वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.